Welcome back. आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आप सभी coffee लवर्स के लिए एक ऐसे प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर आया हूँ जो कि डेफिनेटली आप सभी को पसंद आने वाला है। और ये प्रोडक्ट है Coffeeza की तरफ से Coffeeza Finero next coffee machine. इसके साथ यहाँ पर आपको सिक्स बॉक्सेस मिल जाते हैं capsules के, जहां पर आपको छह अलग-अलग फ्लेवर के कॉफीज देखने में जाते हैं अलग-अलग इंटेंसिटी के साथ। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम सबसे पहले इस प्रोडक्ट को अनबॉक्स करेंगे और जानेंगे कि कैसे यहाँ पर हम कुछ ही सिंपल स्टेप में coffee बना सकते हैं और एक coffee बनाकर मैं खुद टेस्ट करके अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा और एट द एंड जानेंगे कि क्या आपको ये coffee machine बाय करनी चाहिए या फिर नहीं। तो वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आप मेरी तरह ही coffee लवर हैं और इस प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। बाकी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, ये सब तो आपको पता ही है। चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। तो ये है Finero next coffee machine का बॉक्स। कुछ इस प्रकार की पैकेजिंग के साथ ये हमें देखने मिल जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको सिक्स बॉक्सेस मिल जाते हैं जहां पर आपको डिफरेंट ब्लेंड्स के कॉफीज मिल जाते हैं अलग-अलग फ्लेवर और अलग-अलग इंटेंसिटी के साथ। तो यहाँ पर टोटल सिक्स बॉक्सेस दिए गए हैं और हर एक बॉक्स में आपको टेन capsules मिलते हैं। तो टोटल यहाँ पर आपको सिक्सटी capsules मिल जाते हैं। चलिए यहाँ पर हम इसे साइड रखते हैं और बात करते हैं इस मशीन की। फटाफट से यहाँ पर मैं सेटअप करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि कैसे यहाँ पर हम coffee बना सकते हैं। तो अब यहाँ पर हमने इस प्रोडक्ट को कंप्लीटली अनबॉक्स कर लिया है। ऑब्वियसली बात है, सबसे पहले आपको ये coffee machine देखने मिलती है। इसी के साथ बॉक्स के अंदर आपको यूज़र मैनुअल भी दिया गया है। मैं आप सभी को रिकमेंड करूंगा अगर आप बाय करते हैं तो इसे एक बार ज़रूर पढ़ लेना, इससे काफ़ी आसानी होगी इस मशीन को यूज़ करने में। और आपको एक क्विक यूज़र गाइड भी दिया गया है। इन दोनों चीज़ों को साइड रखते हैं। इसके अलावा आपको बॉक्स के अंदर ये coffee machine मिल जाएगा जो कि दिखने में काफ़ी अच्छा है। साथ ही साथ आपको एक ट्रे दिया गया है जो कि ड्रिप ट्रे है। आप जब coffee बनाते हैं तो आपको यहाँ पर इसे अटैच करना होता है। इससे क्या होगा कि अगर coffee के जो ड्रॉप्स हैं वो डायरेक्टली नी-, नीचे नहीं गिरेंगे, यहाँ पर कलेक्ट हो जाएंगे। तो आपको मेक श्योर करना है कि ये आप अटैच कर लें जब भी आप मशीन को यूज़ करें। यहाँ पर अगर बात करी जाए इस coffee machine के लुक्स एंड डिज़ाइन की तो ये काफ़ी अच्छा है एंड काफ़ी कॉम्पैक्ट भी है और दिखने में काफ़ी यूनिक भी लग रहा है। फ्रंट में यहाँ पर आपको Coffeeza की ब्रांडिंग देखने में आती है। एंड अगर यहाँ पर हम टॉप सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आपको दो बटन्स दिए गए हैं, एस्प्रेसो एंड लुंगो। तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पर चूज कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक सेक्शन दिया गया है जहां पर आपको कैप्सूल इंसर्ट करना है और यहाँ पर जो शेप है वो ऑलरेडी कैप्सूल की है, तो आपको इसी प्रकार यहाँ पर इंसर्ट करना है और इसे जो ये जो फ्लैप है इसे बंद कर देना है और बहुत ही सिंपल सा स्टेप है। At the end back side में यहाँ पर हम देखेंगे तो हमें एक वाटर कंटेनर दिया गया है जिसे हम डिटैच कर सकते हैं। तो जैसे आपको इसे पुश करना है और ये जो है बड़े ही आसानी से डिटैच हो जाता है। इसमें आप वाटर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको coffee बना के दिखाने दिखाने वाला हूँ और मैं टेस्ट भी करने वाला हूँ। तो चलिए थोड़ा सा वाटर यहाँ पर हम ऐड कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं वाटर ऐड कर देता हूँ। यहाँ पर एक मार्क दिया गया है तो मेक श्योर आपको इसके ऊपर नहीं जाना है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा वाटर ऐड कर दिया है। इसके बाद जस्ट यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इसे जो है पुश करके फिट कर देना है। That's it. काफ़ी सिंपल स्टेप है, बहुत ही आसानी से हो जाता है। एंड मेक श्योर कीजिए कि ये जो ड्रिप ट्रे है ये भी आप लगा दें। एंड प्लग मैंने यहाँ पर कर दिया है। अब यहाँ पर अपना एक फेवरेट फ्लेवर चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पर मैं फोर्टे चूज़ कर रहा हूँ। इसे हम ओपन करते हैं तो कुछ ऐसा बॉक्स यहाँ पर आपको मिलता है। इसमें से आपको कोई भी एक पिक कर लेना है। एंड ऊपर साइड में आते हैं तो यहाँ पर आपको एक फ्लैप मिलता है जो कि मैंने आपको बताया था। इसे हम ओपन करेंगे और यहाँ पर शेप बना हुआ है तो इसे हम कुछ इस प्रकार से यहाँ पर एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद यहाँ पर हमें जस्ट इसे बंद करना है। बहुत ही सिंपल है। अब यहाँ पर हम लेते हैं हमारा coffee मग, इसे यहाँ पर हम नीचे इंसर्ट करते हैं। अब मुझे आ, क्या लूँ मैं, इस बड़ा साइज़ लेता हूँ मैं। तो पावर प्लग कर दिया है मैंने। जस्ट ये बटन यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइट आ गई है एंड यहाँ पर भी लाइट आ गई है। मशीन यहाँ पर अब हीट हो रही है एंड काफ़ी सिंपल सा प्रोसेस है। मैंने ऑलरेडी बना कर देख लिया है, मैंने टेस्ट नहीं किया लेकिन अभी तक, ठीक है। मैंने मेरे सिस्टर को टेस्ट करने दिया था, लेकिन इस बार मैं खुद टेस्ट करने वाला हूँ। एंड मशीन स्टार्ट हो चुकी है। एक बात यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा, जो अरोमा है वो काफ़ी अच्छा है एंड <laughs> मैं वेट नहीं कर सकता हूँ इसे टेस्ट करने के लिए। तो लीजिए, हमारी जो coffee है वो रेडी हो चुकी है। एंड coffee रेडी होने के बाद जो मशीन है वो ऑफ हो जाएगी। मेक श्योर जब ज़रूरत ना हो तो आप जो है इसे अनप्लग कर दें। वेल, coffee का जो अरोमा है वो काफ़ी अच्छा है। टेस्ट करके बताता हूँ कि कैसी coffee यहाँ पर हमें इस मशीन के थ्रू देखने मिलती है। It's really good. मैं अगर ऑनेस्टली बोलूँ तो मैंने यहाँ पर एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतनी अच्छी coffee मुझे इस मशीन के थ्रू मिलने वाली है। मैंने एवरेज ही क्वालिटी एक्सपेक्ट करी थी, बट coffee जो है वो काफ़ी अच्छी है एंड स्पेशली जो अरोमा है वो भी काफ़ी अच्छा आ रहा है। एंड ऑब्वियसली बात है, होना भी चाहिए बिकॉज ये जो coffee ब्लेंड्स हैं ये इटली के हैं। तो यहाँ पर मैं एक, एक बात तो कह सकता हूँ कि आपको जो है coffee काफ़ी अच्छी क्वालिटी का मिलने वाला है। वेल, यहाँ पर जब आपकी coffee बन जाती है तो यहाँ पर आपको ये जो ट्रे है ये निकालना है। इसके अंदर यहाँ पर आपको और एक सेक्शन मिल जाता है, इसे आपको जस्ट यहाँ पर पुश करना है और ये निकल जाएगा। ओके, बताना भूल गया मैं, जैसे आपकी coffee बन जाती है तो यहाँ पर जो एम्प्टी कैप्सूल है सर डिस्कार्ड करने के लिए आपको एक बार ओपन करना पड़ेगा और वापस से सॉरी ओपन करना पड़ेगा, उसके बाद क्लोज करना पड़ेगा। इसके बाद जो एम्प्टी कैप्सूल है वो इसके अंदर आ जाता है। अब चाहे तो यहाँ पर आप इन capsules को कलेक्ट करके इन्हें ब्रांड को वापस सेंड कर सकते हैं, जहाँ पर ब्रांड आपके लिए इसे रिसाइकल कर देगा और इससे जो प्लास्टिक वेस्ट है वो भी काफ़ी कम हो जाएगा। तो काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है, तो आप इसे जो है कलेक्ट कर कर वापस सेंड भी कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर हमने देखा, इस coffee machine की मदद से हम जस्ट कुछ ही सिंपल स्टेप्स में बड़े ही आसानी से अच्छी क्वालिटी की coffee बना सकते हैं। अब यहाँ पर आप सभी का सवाल आता है, वैसे मैंने यहाँ पर आधा खत्म कर दिया वीडियो बनाते बनाते। वेल स्टार्टिंग में जैसे कि मैंने बताया, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इतनी अच्छी क्वालिटी यहाँ पर मैं मिलेगी, बट इट्स रियली गुड। और यहाँ पर सवाल आता है कि क्या आपको ये coffee machine बाय करनी चाहिए या फिर नहीं। देखिए, अगर आप भी मेरी तरह coffee लवर हैं और आपको coffee पीना पसंद है, देन डेफिनेटली आप इस मशीन को कंसिडर कर सकते हैं। इसकी जो Buying Link है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप वहाँ पर जाकर इसे चेकआउट कर सकते हैं। एंड इसके साथ यहाँ पर आपको सिक्स अलग अलग ब्लेंड्स भी मिल जाते हैं। और यहाँ पर मैंने अभी सारे तो ट्राई नहीं किए, लेकिन यहाँ पर मैंने क्लासिको और, और कौन से ट्राई किया है मैंने, ये नहीं ट्राई किया है, एंड आई थिंक मैंने हाँ इंटेंसो ट्राई कर लिया है। तो कुछ वेरिएंट जो है मैंने ट्राई करे हैं, बाकी सब मैं ट्राई करके अपडेट कर दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। वेल, अगर आप सभी का कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, एंड Buying Link मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।